गुर्णाम नमस्कार कलक्षय तिर्तिया को मैंने यम्ना मया का गुर्णगान गया था आज मैं आपके समुख मा गंगा का गुर्णगान एक छोटी सी कोशिश के साथ जितना मुझे इस अल्प ज्यानी को पता है तो दो सब्द आपके प्रेम में कहते हैं कि ब्रमांड अनन्द है प्रकर्ति भी अनन्द है और अनन्द है ये सारी स्रिष्टी पुराणों के अनुसार गंगा नदी नदी नहीं परंपराओं में प्रिर्णा है जीवन की संगती है और दिव्य भाव में समोहित भी है पुराणों में स्रिष्टी की आधार ब्रम रूप से गायन किया गया है कि वही परमतत्व शाक्षाद ब्रम धाम की आधार गंगा माही है गंगा हिमाले से निकलती है हिमाले को पिता का मान मिला है और हिमाले के चरणों से निकली है हमारी गंगा जिसको दुनिया में मा का दर्जा प्राप्त है सबसे श्रेष्ट धारा राजा भगिरत की रत के पीचे पीचे चली इसलिए गंगा का नाम भागिरती ही पड़ा दूसरी धारा अलकापुरी ग्लेशर से श्रीमुक परवत से की गई गंगा का नाम अलगनन्दा पड़ा और तीसरी धारा भगवान श्री केदानात को गई गंगा का नाम मंदाकनी पड़ा सर्व सास्त्र मही गीता सर्व देव मयो हरी सर्व तीर्थ मही गंगा सर्व बेद मयो मनू पुराणों के अनुसार राजा बली से जब विश्नु भगवान के वामन अवतार सुलूप में तीन लोक मांगने पर असापन्त होने के कारण जब अपने पैरों से तीन पग नाप रहे थे तो उनके नक्षिद्र से अगात हुआ तो ब्रमांड का सिखर तूट गया जिससे ब्रमांड दो भागों में बंट गया ब्रमांड का भारी जल अनेक धारों में बंट गया तब ब्रमा जी ने विश्नु के चरण पकार कर मा गंगा को अपने कमंडल में समाईत कर दिया ब्रमा की अराधना पर जब गंगा उतरने लगी तो शिव जटाओं में समा गई जब शिव ने एक धार को छोड़ा तो गंगा दस धाराओं में बंड गई मुक्त होने पर गंगा देव लोक में अलग नंदा, पित्र लोक में बेतरनी और मुर्त लोक में अमर्त मई गंगा के नाम से जानी गई गौतम लिची के परियासों से अवतरित गंगा को गौतमी गंगा भी कहा गया है हिमालाई तीर्थों में पर्थम यमनोतरी, दुतिय गंगोतरी धाम, करमसा यमना किनारे तथा भागिरते के किनारे गंगोतरी धाम, मंदागिने के किनारे भगवान श्री केदार नात और अलगनंदा के किनारे श्री भगवान बदरी नात धाम स्तित है अक्षय तिर्तिया दिवस पर गंगा मा की सीथ कालिन गदी से अपने उचस्तान गंगोत्री धाम में डोली प्रमपरा के साथ बिराजमान हो जाती है हर वर्ष अक्षय तिर्तिया को तता छे माह के पशात पुना दीपावली के बाद भया दूज को कपाड़ बंध हो जाते हैं प्रतेक मास की क्रिश्न पक्ष की सस्टी से लेकर अमवश्या तक गंगा पृत्वी पर ही निवास करती है गंगा का उद्गा मस्तल गंगोत्री से 18 किलोमेटर दूर गौमख गिलेशर से उद्गमित होती है इसी सभी आस्थावान सरदालू आस्था लेकर सुक समरिदी यस एश्वर्या और सोभाग्य की प्राप्ति की अभिलासा करते आ रहे हैं चलते आ रहे हैं बरसों से पुर्वजों के समय से यही बात आज भी सत्य है सत्य है सत्य है नमस्कार छोटी सी बात के लिए आपका आभार धन्यवाद नमस्कार